नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study Sunny Edu classes में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे 7 जून 2023 के फर्स्ट शिफ्ट क्वेश्चन को, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए गए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और ट्रेनिंग टॉपिक होने वाला है, तो इसलिए आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो इसी के साथ देर न करते हुए आज की इस बेहतरीन क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आज का पहला क्वेश्चन है, बचपन बचाओ आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है 1980 ईस्वी में बचपन बचाओ आंदोलन शुरू किया गया था। देखिए फ्रेंड्स, बचपन बचाओ आंदोलन एक भारत आधारित बाल अधिकार आंदोलन है। और देखिए फ्रेंड्स, बचपन बचाओ आंदोलन को कैलाश सत्यार्थी ने बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत 1980 में की थी। देखिए फ्रेंड्स, एनजीओ का ध्यान बंधुआ मजदूरों, बाल श्रम और मानव मानव तरक्की को समाप्त करना है और यह सभी बच्चों के लिए शिक्षा अधिकार की मांग करता है। देखिए फिर कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति नोबेल पुरस्कार भी दिया गया है। देखिए फिर सत्यार्थी का जन्म विदिशा मध्य प्रदेश के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। आप सभी ध्यान रखिएगा, जो बचपन बचाओ आंदोलन 1980 में शुरू किए थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद भारत के पहले कौन मंत्री थे? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है शिक्षा मंत्री थे। देखिए फ्रेंड्स, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। देखिए फ्रेंड्स, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अंठावन तक स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री के रूप में कार्य किए हैं। देखिए फ्रेंड्स, 2008 से राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 11 नवंबर को मनाते हैं और मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की जन्म वर्षगांठ भारत में शिक्षा उनके योगदान को सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है। देखिए फिर आज़ाद को शिक्षा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में अशोक चक्र से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है एएसआई बाबूराम। देखिए फ्रेंड्स, एएसआई बाबूराम 2022 में अशोक चक्र से सम्मानित किए गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति ने मरणोपरांत जम्मू कश्मीर पुलिस के एएसआई बाबूराम को उनकी उत्कृष्टता, बहादुर कर्तव्य के प्रति समर्पण और समर्पण के लिए अशोक चक्र से सम्मानित किया। देखिए फ्रेंड्स, एएसआई बाबूराम की पत्नी रीना रानी की बेटे मणि को गणतंत्र दिवस 2022 पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा पुरस्कार प्रदान किया गया। देखिए फ्रेंड्स, स्वतंत्रता के बाद अब उन्हें सड़सठवें लोग लोगों को अशोक चक्र से सम्मानित दिए जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019-20 में गोल्डन बूट पुरस्कार किसे मिला? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है नेरिज वाल्किस को। देखिए फ्रेंड्स, 2019-20 में गोल्डन बूट पुरस्कार से नेरिज वाल्किस को सम्मानित किया गया है। आप सभी ध्यान रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यही बात करें कि 2021-22 में गोल्डन बूट पुरस्कार विजेता कौन थी, तो वो थी बार्थोलेम्यू ओगेवेचे। आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवंबर 2022 में किसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफआईएच का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है नरेंद्र ध्रुव बत्रा को। देखिए फ्रेंड्स नरेंद्र ध्रुव बत्रा को नवंबर 2022 के अंदर अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफआईएच का नया अध्यक्ष चुना गया है। देखिए फ्रेंड्स नरेंद्र ध्रुव बत्रा इसकी के इस्तीफे के बाद एफआईएच के कार्यकारी अध्यक्ष बने और शेख मोहम्मद इसका स्थान लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति कल्याण विभाग मंत्री हैं? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है मीना सिंह मंडावे। देखिए फ्रेंड्स मीना सिंह मंडावे मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति कल्याण मंत्री के रूप में नियुक्त की गई हैं, जिनका नाम मीना सिंह मंडावे है। देखिए फ्रेंड्स मीना सिंह मंडावे मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति कल्याण विभाग की मंत्री हैं। वह भारतीय जनता पार्टी से संबंधित और उमरिया जिले में मानपुर विधानसभा विधायक के रूप में चुनी गई थी। देखिए फ्रेंड्स इन्होंने 21 अप्रैल 2020 को सीएम शिवराज सिंह चौहान के मंत्रिमंडल गठन के तहत मध्य प्रदेश में आदिम जाति कल्याण और अनुसूचित जाति कल्याण मंत्री के रूप में शपथ ली थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिनेमा से संबंधित पुरस्कार कौन सा है? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। देखिए फ्रेंड्स सिनेमा से संबंधित पुरस्कार जो है वो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है और ये फिल्म पुरस्कार में दिया जाता है। देखिए फ्रेंड्स दादा साहेब फाल्के को भारतीय सिनेमा के पितामह के रूप में जाना जाता है और दादा साहेब फाल्के ने 1913 में भारत की पहली पूर्ण वाली फीचर फिल्म राजा हरिश्चंद्र का निर्देश किया था। देखिए फ्रेंड्स दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत भारत सरकार ने उनके सम्मान में उन्नीस सौ उनहत्तर में की थी और देविका रानी दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की पहली प्राप्तकर्ता थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का स्थापना कब की गई थी? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है 26 नवंबर 1927 को साइमन कमीशन की स्थापना की गई थी। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई एग्जामों में भी देखा गया और ये भी एग्जाम में देखा गया है। देखिए फ्रेंड्स ब्रिटिश सरकार ने वर्ष 1927 में भारत सरकार अधिनियम 1919 की समीक्षा के लिए साइमन कमीशन की नियुक्ति की और 1928 में साइमन कमीशन भारत आया। देखिए फ्रेंड्स इसका गठन संवैधानिक सुधारों को अध्ययन करने और भारत में सरकार को सब सिफारिशों करने के लिए किया गया था। देखिए फ्रेंड्स साइमन कमीशन बिना किसी भारतीय सदस्य के श्वेत आयोग था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी में कितने पूर्ण सदस्य हैं? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है 12 पूर्ण सदस्य। देखिए फ्रेंड्स आईसीसी में कितने पूर्ण सदस्य हैं? तो 12 सदस्य हैं। देखिए फ्रेंड्स आईसीसी 1909 में ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के प्रतिनिधियों द्वारा इंपीरियल क्रिकेट सम्मेलन के रूप में स्थापित किया गया था और आईसीसी में 104 सदस्य थे जब 12 पूर्ण सदस्य जो टेस्ट मैच में खेलते हैं। देखिए फ्रेंड्स और बानवे एसोसिएट सदस्य हैं और आईसीसी अपने द्वारा आयोजित टूर्नामेंट में आय अर्जित करता है। देखिए फ्रेंड्स पूर्व बीसीसीआई के अध्यक्ष शरद पवार अपार्चिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में शामिल किया गया है। देखिए फ्रेंड्स आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है, आप सभी ध्यान रखिएगा।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1720 और 1761 के बीच किस साम्राज्य विस्तार हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है मराठा साम्राज्य। देखिए फ्रेंड्स 1720 और 1761 के बीच में किस साम्राज्य विस्तार हुआ था? तो मराठा साम्राज्य विस्तार किया गया था। देखिए फिर 1720 और 1761 के बीच में मराठा साम्राज्य का विस्तार हुआ और इसने धीरे धीरे मुगल साम्राज्य के अधिकार को समाप्त कर दिया। देखिए फिर 1720 के दशक तक मालवा और गुजरात के मुगलों को जब्त कर लिया गया था और 1730 के दशक तक मराठा राजा के पूरे दक्कन प्रायद्वीप के अतिरिक्त के रूप में मान्यता दे दी थी। देखिए फिर उसके पास पूरे क्षेत्र के चौथे और सरदेमुखी लगाने का अधिकार था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार दौरान वित्त मंत्री कौन थे? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है डॉक्टर मनमोहन सिंह। देखिए फ्रेंड्स डॉक्टर मनमोहन सिंह उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार दौरान वित्त मंत्री थे। देखिए फ्रेंड्स मनमोहन सिंह ने उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधार के दौरान वित्त मंत्री के रूप में कार्य किया है और मनमोहन सिंह भारत के तेरहवें प्रधानमंत्री थे, जबकि 2004 से 2014 थे। देखिए फ्रेंड्स वर्ष सिख सुधार के समुदाय से पहले प्रधानमंत्री थे और यह पी वी नरसिम्हा राव के सरकार के वित्त मंत्री थे। देखिए फ्रेंड्स अल्पसंख्यक समुदाय से पहले प्रधानमंत्री थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में भारत की पहली hot air balloon wild safari किस राष्ट्रीय उद्यान में शुरू की गई थी? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है बांधवगढ़ में। देखिए फ्रेंड्स बांधवगढ़ में मध्य प्रदेश में भारत की पहली hot air balloon wild safari की गई थी राष्ट्रीय उद्यान में, जिसका नाम है बांधवगढ़। देखिए फ्रेंड्स यह किसी बाद अभ्यारण्य में भारत की पहली hot air balloon wild life safari है और यह इसे हाल ही में मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में लॉन्च किया गया था। देखिए फ्रेंड्स इसे मध्य प्रदेश के वन मंत्री विजय शाह ने लॉन्च किया था और इसकी सेवा की तुलना अफ्रीका के जंगल में भारत की सफारी गतिविधियों को करने के लिए यह किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के मुख्य अतिथि कौन थे? तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर है गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली। देखिए फ्रेंड्स सत्रहवें प्रवासी दिवस भारतीय दिवस सम्मेलन में मुख्य अतिथि के रूप में गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली थे। देखिए फ्रेंड्स प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश के इंदौर के तीन दिवसीय सत्रहवें प्रवासी प्रवासी भारतीय सम्मेलन और स्वतंत्रता संग्राम प्रवासी भारतीय के योगदान पर डिजिटल प्रदर्शनी का उद्घाटन किया और इस वर्ष पर इस अवसर पर उन्होंने एक स्मारक डाक टिकट सुरक्षित जाए प्रचलित जाए भारी भी जारी किया। देखिए फिर भारत के विकास में प्रवासी भारतीय समुदाय के योगदान को चिन्हित करने के लिए 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब और किस विषय में हुआ था? तो देखिए इसमें सही आंसर है तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था और पंचायती और राज्य व्यवस्था को विषय में सुधारित करने के लिए किया गया था। देखिए फिर तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे में भारत में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक और लागू किया गया और इसने भारत के राज्यों में तीन स्तरीय स्तरीय सरकारी ढांचा प्रदान किया। देखिए फ्रेंड्स, पंचायती सरकारी ढांचे की तीसरी श्रेणी बन गई और पंचायत को स्थानीय चुनावों के माध्यम में एकत्र जाना किया गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात भूमध्य रेखा पर क्यों नहीं आते हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है भूमध्य रेखा पर कोरियोलिस बल शून्य हो जाता है, इसलिए उष्णकटिबंधीय चक्रवात भूमध्य रेखा पर नहीं आते हैं। देखिए फ्रेंड्स, उष्णकटिबंधीय चक्रवात भूमध्य रेखा के ऊपर नहीं बनता है क्योंकि भूमध्य रेखा पर कोरियोलिस की बल शून्य होता है। देखिए फ्रेंड्स, भले ही मध्य रेखा पर भूमध्य रेखा पर पवन अभिसरण एक का एक क्षेत्र है, इसका उष्णकटिबंधीय चक्रवात से कोई लेना देना नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन किस प्रावधान के तहत किया गया है? तो देखिए फिर सही आंसर है राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 118 में के तहत किया गया है। देखिए फिर मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन किस प्रावधान के तहत किया गया है? तो राज्य पुनर्गठन 1956 के तहत 118 की धारा के तहत किया गया है। देखिए फिर मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम धारा 118 के 3 के तहत किया गया था और यह भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा अधिसूचित जारी किया गया था। देखिए फिर डीवी रेगे मध्य प्रदेश राज्य के लोक सेवा आयोग के एमपीएससी के पहले अध्यक्ष थे और इसका मुख्यालय इंदौर में है और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की ने पहली बार उन्नीस सौ अंठावन में परीक्षा आयोजित की थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौत से गठन मौत से ठन गई कविता के कवि कौन हैं? तो देखिए फिर सही आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी। देखिए फिर मौत से ठन गई कविता के कवि कौन हैं? तो अटल बिहारी वाजपेयी हैं। देखिए फिर अटल बिहारी वाजपेयी एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो भारत के दसवें प्रधानमंत्री थे। देखिए फिर उनका जन्म कृष्णा कृष्णा देवी और कृष्णा बिहारी वाजपेयी से 25 दिसंबर 1924 को ग्वालियर में हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेगर मेंडल किससे संबंधित है? तो देखिए फिर सही आंसर है अनुवांशिकी के पिता से ग्रेगर मेंडल संबंधित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह एकमात्र धातु कौन सी है जिसका प्रतीकिक रूप द्रव है? तो देखिए फिर सही आंसर है पारा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तर्कवाद के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए फिर सही आंसर है रेने डेसकार्टेस को। देखिए फिर रेने डेसकार्टेस को तर्कवाद के रूप में, तर्कवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिक का जनक किसे कहा जाता है? तो देखिए फिर सही आंसर है ग्रेगर जोहान मेंडल को। आप सभी ध्यान रखिएगा। और क्लोरीन में क्लोरीन में कौन सी बीमारी होती है? तो देखिए फिर सही आंसर है कैंसर और फेफड़ों में इन्फेक्शन जैसी बीमारियां होती है क्लोरीन में। आप सभी ध्यान रखिएगा। तो ये रहे आज के क्वेश्चन। आपको अगला नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद।